भाईजान ने अपने इंस्टाग्राम एकाउंट से एक वीडियो पोस्ट किया है जिसमें सलमान मुंबई की तेज बारश में साइकल चलाते दिखाई दे रहे हैं वीडियो को पोस्ट करते हुए सलमान खान ने लिखा बारश में मुंबई शहर दबंग तीन की शूटिंग के लिए लोकेशन पर पहुँचने के तयारी सलमान खान का ये कैप्चन देख कर तो ऐसा लग रहा है कि दबंग तीन की शूटिंग अब जैपूर के बाद मुंबई में हो रही है जैकलीन ने अपने इस्टाग्राम एकाउंट से एक वीडियो पोस्ट किया है जो इंटरनेट पर काफी ज्यादा पसंद किया जा रहा है इस वीडियो में जैकलीन कर्थक करती नजर आ रही है बारल हो रहे है इस वीडियो में फिल्म बाजी राओ मस्तानी के सूपर इच गाने मोही रंग दो लाल पर जाके इन अपनी डान्स और एक्सपेशन से खुब जल्वेव दिखे रही है चुषान सिंग राजपूत और श्रदा कपूर का जल्वा इन दिनो बाक्स ओफिस पर च्छाय हुआ है फिल्म ने पैले दिन बाक्स ओफिस पर जबरदस्त ओपिनिंग की तो वहीं दूसरे दिन बीची छोरे ने पैले दिन की कमाई से दो गुना बहतर कलेक्शन किया फिल्म का टूटल कलेक्शन करीब 20 करोड रुपय हो चुका है रवीना चंजन की बेटी चायल जल्दी माँ बनने वाली है नानी बनने को लेकर रवीना बेहत खुश और एक्साइटड है पूझा मकीजा ने शोशल मीटिया पर बेबी शावर की कुछ तस्वीरों को शेयर किया जिसमें नानी बनने को लेकर रवीना बेहत खुश नजर आ रही है मशूर आक्टर और कतक गुरू वीरू कृष्ण का निधन हो गया कृष्ण के निधन के बाद बॉलवुच की कई हस्तियों ने शोख प्यक्त करूने याद किया फिल्मों में आक्टरिंग के लिए कतक गुरू के रूप में वीरू कृष्ण को जाना जाता है कई फिल्मी हस्तियों ने उनसे ट्रेमिंग भी ली है